जय हिंद, नमस्कार दोस्तों, मैं विराट चौधरी स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज का ये वीडियो स्पेशली बहुत सारे बच्चे बोल रहे हैं कि सर ssc gd का जो normalization होगा वो कब तक होगा, और वो बच्चे बोल रहे हैं जिनके नंबर बहुत कम है, क्योंकि वो उम्मीद लगाए बैठे हैं, उनके पास में एक ही जरिया है, वो है normalization, कि normalization से उनका जो नंबर है वो कब तक बढ़ सकता है। आप सभी इससे उम्मीद लगाए बैठे हैं। अब सबसे ज्यादा जो मेरे पास में क्वेश्चन या कमेंट आते हैं वो ये आते हैं कि सर normalization से नंबर कब बढ़ेंगे और हमें कब पता चलेगा कि हमारे कितने नंबर हुए। जैसे आप सभी को पता है कईयों के पेपर में मान लो तीस नंबर है, चालीस नंबर है, किसी के पैंतालीस नंबर है, तो जरूरी नहीं कि तीस नंबर वाला इससे भी आगे जा सकता है normalization की मदद से, और ऐसा हुआ है। मान लीजिए कि जिस बच्चे के पैंतालीस नंबर है उसकी शिफ्ट इजी है, ये शिफ्ट हार्ड है या इसकी एक्यूरेसी भी अच्छी है, तो ये बिल्कुल normalization में मान लो सोलह नंबर प्लस जाके छियालीस पे जा सकता है, इसमें कोई शक नहीं है। इन normalization एक जादू है जिस पे चल गया उसका बारह न्यारा हो जाएगा, ठीक है। तो इसीलिए सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है कि सर normalization कब होगा और हमें कब पता चलेगा कि normalization हो गया और हमारे इतने नंबर बन गए। तो मैं आपको बताऊं कि जिस दिन आपकी फिजिकल की कट ऑफ आएगी बेटा, उसी दिन आपके normalization के आपके अंक सामने आएंगे कि normalization से आपका कितना नंबर बढ़ा है। तो वो इस प्रकार होगा कुछ कि पहले यहां पर आपके नंबर रहेंगे जो आपके पेपर में आ रहे हैं, और यहां पर रहेंगे टोटल। तो टोटल में जितने भी बढ़े, जैसे मान लिया आपके पेपर में तीस आए, टोटल में अगर छियालीस लिखे हैं तो इसका मतलब है आपके सोलह बढ़ गए, यहाँ पर पैंतीस है, यहाँ पर पैंतीस पॉइंट पांच हुआ तो इसका मतलब पॉइंट पांच ही बढ़ा है। ये दोनों चीजें हैं, लेकिन आपको तभी पता चलेगा जब आपकी फिजिकल के लिए पहले कट ऑफ आएगी और आपके टोटल normalization के बाद के आंकड़े बाहर आएंगे, तो उस टाइम पे आपको पता चल जाएगा कि आपके normalization में कितने नंबर बढ़े हैं। दोस्तों जय हिंद, जय भारत।